अब मैक्लॉरिन के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं। क्या है, कहते हैं एक फंक्शन है y बराबर √1 प्लस x, इसको एक्सपेंड करिए by Maclaurin theorem up to x cube, x cube तक करना है। तो x cube में मैक्लॉरिन किस में आता है, तीन बार डेरिवेटिव में आता है ना। तो यानी कि पहले तो आप एक बार डिफ्रेंशिएट करो y1, अब y दिया तो y1 ही मान लो ना, क्या होगा differentiation 1 upon under root 1 plus x, यही तो आएगा ना। फिर आप क्या करेंगे, यानी अब इसको बताएं डेरिवेटिव कैसे किया हमने, वेरी गुड। इसको ये पावर 1/2 है तो differentiation n x power n minus 1 होता है, यानी ये लिखा हुआ है आपका 1/2 1 प्लस एक्स की पावर माइनस 1/2। हमने जानबूझ के किया दो बार डिफ्रेंशिएट करने के लिए, दो बार करेंगे तो क्या आएगा 1/2, ये हो गया n, तो माइनस 1/2 1 माइनस 1 प्लस एक्स की पावर माइनस कितना आएगा 1/2 माइनस 1 यानी कि माइनस का 3/2। इसके बाद तीन बार डिफ्रेंशिएट करो तो माइनस का 1/2 इंटू 1/2, फिर माइनस आएगा तो प्लस का 3/2 1 प्लस एक्स की पावर माइनस 5/2। वैसे तो एक सिस्टम बन रहा है लेकिन कोई सिस्टम नहीं बन रहा है, वो बनाना पड़ेगा। हमसे उन्होंने कहा कि एक्स क्यूब तक एक्सपेंड करो, तो यहीं पे हम स्टॉप कर देंगे। तो अब आपको चाहे तो यहाँ डायरेक्ट निकालते जाओ, y1 eight 0, 0 पे वैल्यू निकालेंगे। पहले y eight 0 निकालिए, यहाँ निकाल लेते हैं y eight 0। जब y में x को रखेंगे 0 तो वैल्यू क्या आएगी 1। y1 at 0, y1 at 0, जब यहाँ पर रखेंगे 0 तो क्या आएगा, हैं, तो √1 की वैल्यू क्या होती है, तो 1 ही तो आएगी ना, उससे क्या फर्क पड़ता है। अगर x को यहाँ रखोगे 0 तो क्या आएगा, 1/2 आएगी। y2 eight 0, 2 में रखो 0 तो ये तो 1 हो जाएगी ना वैल्यू, पावर कुछ भी लिखी हो तो आएगा माइनस का 1/4। y3 eight 0 ये भी 1 आ जाएगा तो 3/8, ठीक है। By Maclaurin theorem, by Maclaurin Lawrence theorem क्या होता है, y बराबर, अब y बराबर कहो fx बराबर कहो, जो लिखा हमने वैसे ही नाम दे दिया। क्या हमने बताया, y at 0 plus x upon factorial 1 y dash या y1 लिख दो, y1 at 0 plus x square upon factorial 2 y2 at 0 plus x cube upon factorial 3 y3 at 0। क्योंकि आपसे कही दिया उन्होंने कि आप x cube तक एक्सपेंड करेंगे, तो y eight 0 क्या हो जाएगा, 1 आ जाएगी value, plus x factorial 1 1 होता है, y1 eight 0 क्या हो जाएगा, 1/2 आ जाएगी वैल्यू, यानी अपान 2 आएगा, plus x square upon factorial 2 2 होता है, y2 eight 0 क्या आएगा, माइनस का 1/4 plus x cube upon 6, y3 at 0 क्या आएगा 3/8। अब बस हो गया, सो नहीं लिखेंगे हम क्योंकि हमसे कहा ही था कि वहीं तक एक्सपेंड करिए। तो क्या आएगा 1 plus x by 2 minus x square by 8 plus 3 दूनी 6 एक्स क्यूब बाई 16। अब वैसे सिमेट्री आ रही है, नहीं आ रही है, यहाँ दो ही आएगा ना, नहीं आ रही सिमेट्री, तो ये आपका आंसर हो गया जाकर के। ठीक है, आंसर मैच हो रहा, हाँ ठीक है, नोट करिए। अब क्वेश्चन आ गया कि expand sine x in the ascending power of x, obtain the expansion giving the nth term। देखिए एक चीज और, जिस फंक्शन का nth derivative आपको मालूम हो तो आप लिख दो we know that. उन्होंने क्वेश्चन में भी बोल दिया कि पहले आप इसका nth derivative निकालो, लिखो, और उससे आप n की वैल्यू रख दो। ठीक है, तो we know that हम चूंकि पढ़ चुके हैं इसलिए डायरेक्ट लिख सकते हैं। अच्छा, जिन फंक्शन का nth derivative मालूम हो, अभी हम एक क्वेश्चन बताएंगे तो उसमें लिखना ही पड़ेगा, मजबूरी है, क्योंकि अगर आप एक बार, दो बार, तीन बार डिफ्रेंशिएट करोगे ना तो हालत खराब हो जाएगी। तो nth we know that इसका nth derivative क्या होता है जरा बताएं। Sine a x plus b, nth derivative of sine a x plus b क्या बताया गया मालूम है? A to power n sine a x plus b plus n pi by 2। इसके लिए आपको पहला जो क्लास था उसमें पढ़ाया गया था, प्रूफ कराया गया था। ठीक है, तो सक्सेसिव का कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो यानी कि इसको n बार डिफ्रेंशिएट करने क्या आएगा, ये तो यहाँ है नहीं, तो यहाँ आएगा sine x plus n pi by 2। Direct लिख सकते हैं, वो तो होता है, बहुत लिखिए तो we know that ये होता है। अब we not know that तो फिर क्या करेंगे, बगल वाला भी जानता हूँ उससे पूछो, तो बोले हमको तो यही नहीं मालूम साइन एक्स का। नहीं नहीं नहीं, फिर तो आप अब नहीं आता है मान लिया, तो क्वेश्चन में बोल दिया उन्होंने ना कि आप nth derivative निकालो, बोल दिया उन्होंने, नहीं मान लिया मालूम है हमको, तब क्या करेंगे, तो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार करो डिफ्रेंशिएट, सो ऑन कर लिख दो, काम खत्म। दो तीन बार डिफ्रेंशिएट करके एंड सो ऑन कर दो, लेकिन क्वेश्चन में बोल दिया कि आप nth derivative का इस्तेमाल करो, तब आप इसको लिखिए। अब क्या करेंगे आप x को तो जीरो पुट करेंगे, तो यही पुट कर दें, पुटिंग x equal 0, तो fn 0 की वैल्यू क्या आएगी, sine n pi by 2। ठीक है, अब n का मान रखते जाओ, f dash 1 f dash 2 निकल आएगा। एक अपनी जानकारी के लिए आप कर सकते हो कि n को ऑड करके अलग कर दो, इवन करके अलग कर दो, ये कर सकते हो आप चाहे, और चाहो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दो केस ले सकते हो यहाँ पर, case 1 when n is even, when n is even, तो इवन का मतलब n का मान क्या रखोगे, 2 रखोगे, 4 रखोगे, 6 रखोगे और 2k रखोगे, 2 का मल्टीप्लाई करोगे ना। तो जब आप 2 रखोगे तो यहाँ आपको क्या मिलेगा, f double dash 0 मिलेगा ना, डबल डेरिवेटिव क्या मिलेगा, यहाँ 2 रखो जरा, तो क्या आएगा, साइन 2 पाई बाई 2, यानी साइन पाई आएगा, और साइन पाई की वैल्यू क्या हो जाती है, 0। आप n को 4 रखो तो ये फोर्थ डेरिवेटिव होगा, तो ऐसे 4 लिखा जाएगा। भाई आप 1 डेरिवेटिव 2 3 तो कितने यहाँ ऐसे बनाते जाएंगे आप, तो उससे बढ़िया 3 तक तो ठीक है, 3 के बाद 4, वो भी इन ब्रैकेट, ब्रैकेट में डेरिवेटिव बताता है 0। तो जब 4 करोगे इनको तो क्या आएगा, साइन 4 पाई बाई 2, 2 पाई आएगा, 2 पाई की वैल्यू 0 आएगी। यानी कि जितने भी इवन मल्टीपल आ रहे हैं वो सब क्या आ रहे हैं, 0 आ रहे हैं। तो इसी प्रकार से अगर हम f2k लिखेंगे, 2k eight 0, तो उसकी वैल्यू भी क्या आएगी, 0। तो n even में आ गया कि 0 ही आना है। When n is odd, odd में क्या होगा, when n is odd, odd में क्या रखेंगे वैल्यू, n को क्या रखेंगे, 1 रखेंगे, 3 रखेंगे, 5 रखेंगे, अप टू 2k plus 1 रखेंगे। तो जब n को 1 रखोगे तो ये एक बार डेरिवेटिव होगा f dash x 0, sorry x को 0 कर दिया, तो एक बार को क्या वैल्यू आएगी, साइन पाई बाई 2 की वैल्यू क्या होती है, 1 होती है, 1 होती है ना, तो 1 आ जाएगी वैल्यू। जब आप 3 रखोगे तो f 3 में कितनी बार डेरिवेटिव होगा, 3 बार, तो f triple dash 0, तो साइन 3 पाई बाई 2, इसकी वैल्यू कितनी होती है, साइन 3 2 70 है ना, ये 270 है ना, तो sine 180 plus 90 minus sine 90 minus 1 होगी वैल्यू, इसकी वैल्यू -1 आएगी। अच्छा 5 रखो, 5 0, तो आएगा साइन 5 पाई बाई 2, ये 1 आएगी वैल्यू। यानी कि ये जो प्लस माइनस का खेला है ये नोट करिए, इसको रब करेंगे हम, रब कर दें इसको, इतने को इतना रब किए दे रहे हैं। इसी प्रकार से जब आप f 2k plus 1 लिखेंगे 0 पे, तो अब ये डिसाइड करेगा पावर पे कि पावर वहां पर क्या लिखी हुई है, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा साइन 2k plus 1 pi by 2, तो एक्चुअली में ये डिसाइड करेगा k पे, तो -1 to power k into, बस -1 पावर k आएगी, k decide करेगा ना उसमें कि k क्या होगा। तो पहुंचिए यहाँ तक, फिर बात करें। अब ज़रा मैक्लॉरिन थ्योरम लगाइए, by Maclaurin theorem, by short में लिखते हैं मैक्लॉरिन लिखा हुआ है ये थ्योरम क्या होती है, एफ एक्स बराबर f zero plus f dash zero x plus x square upon factorial two f double dash zero plus x cube upon factorial three f triple dash zero plus so on plus x to power n upon factorial n f nth derivative at zero plus so on. अब देखिए साइन एक्स था ना, साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है, साइन एक्स था ना तो जीरो ही होती है, तो पहला स्टेप तो पहले ही जीरो हो गया, प्लस एक्स अपान फैक्टोरियल वन, ये अपान फैक्टोरियल वन है, एफ डैश जीरो की वैल्यू क्या आई है, वन इंटू वन आई है, plus x square upon factorial two, ये जीरो आएगी value f double dash, plus x cube upon factorial three, इसकी वैल्यू क्या आई है, माइनस का वन आई है, प्लस सो वन प्लस। अब ये डिपेंड करता है कि पावर इवन है ऑड है, इवन पावर में इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो, तो ऑड पावर लिखी जाएगी, तो क्या लिखी जाएगी, x power 2k plus one upon 2k plus one factorial, ये -1 to power k plus one. अब थोड़ा सा सही करके लिख दो तो आएगा x plus x minus x cube upon factorial three plus x power five upon factorial five, ऐसे तो आएगा ना, plus so one plus -1 to power k x to power 2m plus one upon 2k plus one upon 2k plus one factorial. ये साइन एक्स की सीरीज भी होती है, याद रखिएगा, ये साइन एक्स की डायरेक्ट सीरीज है जो कि इंटरमीडिएट में लिमिट निकालते वक्त हमको डायरेक्ट यूज़ कराई जाती है। जब आपकी लिमिट नोट करिए फिर बात करें। देखिए इंटर में जो हमको लिमिट पढ़ाई जाती थी कि sine theta upon theta limit theta tends 0 1 होता है, ठीक है, ये हवा में नहीं बताई जाती थी। एक्चुअली में आप हम लोगों ने तो जब पढ़ा तो उसमें तो सीरीज वगैरह सब सिलेबस में थी, इंटर में याद कराई जाती थी, प्रूफ नहीं था, टेलर थ्योरम नहीं थी वहाँ इंटर में। साइन थीटा की सीरीज अभी आपने क्या लिखी, theta minus theta cube upon factorial three plus theta power five upon factorial five plus one. और जब आप, और ये बाहर क्या लिखा है थीटा, जब आप थीटा कॉमन लोगे ना तो ये थीटा आपने कॉमन ले लिया, तो यहाँ बचेगा 1 minus theta square upon factorial three plus theta की power four upon factorial five plus one. तो जब लिमिट यहाँ लिखोगे ना थीटा टेंड्स टू जीरो, तो थीटा कट गया, वन को छोड़ के सब जीरो हो जाएंगे, तो इसीलिए वन वहाँ वैल्यू आई थी। अब बाई चांस वहाँ हमने डायरेक्ट याद कर लिया था, ठीक है। एक और क्वेश्चन लेते हैं, अब जैसे हमसे कहा गया भाई tan x को एक्सपेंड करिए। अब प्रॉब्लम है tan x का nth derivative, एक तो कोई सिमेट्री नहीं बनेगी आपको कि एक बार डिफ्रेंशिएट किया ये आया, दो बार किया ये आया, तो आइडिया से लग गया कि nth बार में ये होगा, तो आप दो तीन बार इसको डिफ्रेंशिएट कर लो, अब कम से कम तीन बार तो डिफ्रेंशिएट करो ही करो। तो यहाँ पर fx की वैल्यू क्या है, tan x, साथ ही साथ हम यहाँ पर f0 निकाल ले रहे हैं, tan 0 की वैल्यू क्या हो जाएगी, 0। एक बार डिफ्रेंशिएट करते हैं, tan x का डिफ्रेंशिएशन sec square x, और जब हम इसका 0 पे निकालेंगे तो sec 0 की वैल्यू 1 होती है। दो बार डिफ्रेंशिएट करते हैं, इसका क्या होगा, 2 sec x into sec x tan x, ये आएगा ना, यानी आएगा 2 sec square x into tan x। और जब आप f double dash को 0 पे निकालेंगे तो tan 0 0 हो जाएगा, फिर 0 आ जाएगी वैल्यू, 0 आ जाएगी वैल्यू। तीन बार डिफ्रेंशिएट करते हैं तो यहाँ लगाएंगे product rule, sec square x tan x का sec square x plus tan sec square x tan x और sec square x का 2 sec x into sec x tan x, ये तो आएगा ना। अब डायरेक्ट निकाल दो f triple dash 0 पे, तो ये तो 1 हो जाएगी वैल्यू और ये 0 हो जाएगी वैल्यू, तो यानी कि 2 आ गई वैल्यू, बस इतना ही ठीक है। चूंकि हम nth derivative इसका नहीं निकाल सकते ना, आइडिया से नहीं बता सकते कि भाई क्या होगा, तो by Maclaurin theorem, by Maclaurin short में लिख दिया हमने, क्या होता है, fx बराबर f0 plus x upon factorial 1 f dash 0 plus x square upon factorial 2 f double dash 0 plus x cube upon factorial 3 f triple dash 0। देखिए अगर हमसे कह दें कि आप इसका एक्सपेंशन x power 7 तक करिए, तब तो मजबूरी वहाँ तक जाना पड़ेगा, जहाँ तक कह दें हमसे, उनकी मर्जी। 22 नहीं, अब कहते नहीं होंगे, कोई ऐसा नियम थोड़ी होता है। देखो जिसका nth derivative मालूम होता है वहाँ तो कह देते हैं, उन्हें मालूम है nth आपको मालूम है, n को 1 2 3 4 रखते जाओगे आंसर आ जाएगा। लेकिन जहाँ नहीं मालूम होता है वहाँ पर कॉम्प्लिकेशन हो जाएगा ना। अब रखो वैल्यू, f0 कितना आया है, 0 plus x upon factorial 1 f dash 0 1 आया है, plus x square upon factorial 2 f double dash 0 आया है, plus x cube upon factorial 3 f triple dash 2 आया है। अब थोड़ा कैलकुलेट कर लो इसको, तो क्या आएगा, x tan x यहाँ पर आ रहा है ना, x upon 1 plus x cube upon 3 plus 1, अपने आप सिमेट्री बन जाएगी, आगे x power 5 upon 5 आएगा, सिमेट्री बन रही है, ठीक। tan x की भी ये सीरीज होती है, ऐसा नहीं है, सीरीज है, नोट करिए इसको।
इसमें x power 5.5 नहीं आएगा, वो कैलकुलेट करके देखना पड़ेगा, सिमेट्री नहीं बनेगी।
एन टाइम गया।
नहीं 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 भाई, इतनी छोड़ दीजिए ना। अगर आपको एक बार और चाहिए तो एक बार डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, मतलब रिजल्ट एक कोई पक्का नहीं आएगा, यही रिजल्ट आएगा। अगला स्टेप 2/15 आ रहा है, x power 5। देखिए <clears throat> ये कह रहे हैं कि मैक्लॉरिन से इसको एक्सपेंड करो, e to power x cos x, ये 1 प्लस x, ये सब जो कहानी है सब लानी है आपको, ठीक है। तो आपको साफ साफ दिख रहा है कि e to power a x cos b x का nth derivative हम जानते हैं, क्योंकि अगर आपने प्रोडक्ट रूल लगाया ना तो ये स्टेप तो आने से रहा, या तो n बार डिफ्रेंशिएट करिए। तो आप इसका सोल्यूशन निकालते वक्त आप कहेंगे कि we know that, अब आपका नहीं जानते हैं तो फिर जानना पड़ेगा, we know that nth derivative of e to power a x cos b x plus c, ये nth derivative बताएंगे क्या होता है। इसका फार्मूला होता है आपका r to power n e to power a x, r to power n e to power a x cos b x plus c plus n alpha होता है। ये हमने पढ़ा है, जहां r की वैल्यू जो थी, r की वैल्यू थी under root a square plus b square और अल्फा की वैल्यू थी tan inverse b upon a। इसमें हमने एक बार डिफ्रेंशिएट किया था, फिर हमने a और b को कुछ एज्यूम किया था r cos theta और r sin theta कुछ करके, और बाद में उसको फिर cos के टर्म में लेके हम आए थे। इसको एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। अब देखो इससे कंपेयर करें तो यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पर a की वैल्यू 1 है, e to power a x बोले है ना, b की वैल्यू यहाँ पर क्या है, b की वैल्यू भी 1 है, x का कोफिशिएंट, और c की वैल्यू यहाँ 0 है, ठीक है। तो r यहाँ से क्या निकलेगा, r की वैल्यू है under root a square plus b square, यानी r की वैल्यू आएगी अंडर रूट 2। अल्फा क्या निकलेगा, अल्फा की वैल्यू है tan inverse b upon a, tan inverse 1 बोले तो पाई बाई 4। यहाँ तक पहुँच गए हम। तो r मालूम हो गया, अल्फा मालूम हो गया। तो जब यहाँ पर dn निकालेंगे, dn of e to power x cos x, तो क्या फॉर्मूला आएगा, यहाँ देखिए r to power n बोले तो r बोले तो √2, तो √2 to power n, e to power a x यानी e to power x, a 1 है ना, e to power x cos b x यानी x, और plus n alpha plus n, और अल्फा है पाई बाई 4। पकड़ में आया नहीं आया? आर की जगह आर रख दिया, ए बी की वैल्यू हम जानते हैं, सी यहाँ पर है नहीं, और अल्फा को रख दिया पाई बाई 4। पहुँच गए, नोट कर लिए यहाँ तक। ऊपर आप कर सकते हैं ना, ये अपने आप प्रूफ जो होगा अपने आप आ जाएगा, जो आना होगा।
यानी इस dn को हम अपनी भाषा में yn लिख सकते हैं ना, तो yn क्या आया है, 2 की पावर रूट का मतलब n/2 लिख सकते हैं, e to power x cos x plus n pi by 4। चूँकि आपको x को रखना है 0, तो ये x को रख दो 0, तो ये आएगा yn at 0। Actually ये yn x लिखा हुआ है, ये x का फंक्शन है ना, तो n को जब रखोगे, x को 0 करोगे तो आएगा 2 की पावर n/2, ये तो 1 हो जाएगा, और cos n pi by 4। अब ये आपका nth derivative है, इसमें कोई रटना नहीं है, वैल्यू उठा कर रख दी बस इसमें, ठीक है, नोट करिए। अब आप n की वैल्यू रखिए, putting n is equal to 1 2 3 4 5 tick tick tick। देखिए जब 1 करेंगे तो y1 eight 0 मिलेगा, ऐसे लिख दें, रखो n को 1, तो 2 की पावर 1/2 आ जाएगा, मतलब 2 की पावर 1/2 आ जाएगा, और cos ये हो जाएगा 1 पाई बाई 4। 2 की पावर 1/2 √2 होता है, और cos pi by 4 की वैल्यू क्या होती है, 1/√2, 1/√2, यानी इसकी वैल्यू 1 आ गई, y1 आ गया। अब n को 2 रखो, y2 eight 0, n को 2 रखो कितना आएगा, 2 की पावर 2/2 आएगा, cos 2 pi by 4, ये पाई बाई 2 आ जाएगी वैल्यू, cos 90 0 होता है, तो y2 0 आ गया। n को 3 रखो, y3 eight 0, n को 3 रखो तो 2 की पावर 3/2 cos 3 pi by 4। अब थोड़ा कैलकुलेट करिएगा, 2 की पावर 3/2 cos 3 by 4 यानी कितने डिग्री की वैल्यू है ये, 135, 45 इंटू 3 है ना, तो हम इसको cos 180 plus minus 45 लिख सकते हैं, क्यों, तो माइनस cos 45 आएगी वैल्यू ना, और माइनस यानी माइनस 1/√2, यानी कि आएगा 2 की पावर 3/2 इंटू माइनस 1/2 की पावर 1/2, तो ये माइनस आएगा, ये पावर ऊपर जाएगी कितना आएगा, 2 स्क्वायर आ जाएगा, नहीं आएगा भाई, 3/2 में 1/2 माइनस करेगा, नहीं सॉरी 1 आएगी वैल्यू। ये 1.5 है ना, ये 0.5 है, 0.5 जाएगी माइनस हो जाएगी वैल्यू, तो 1 आएगी वैल्यू। अब 3 रख दिया, 4 रखो, y4 eight 0, जब 4 करो कितना आएगा, 2 की पावर 4/2 cos 4 pi by 4, कितना आएगी वैल्यू, ये 2 स्क्वायर आएगा, और इसकी वैल्यू क्या आएगी, cos पाई की वैल्यू क्या होती है, -1, तो ये माइनस का 2 स्क्वायर आएगा ना। समझ में बात आ रही नहीं आ रही है? वैल्यू निकाल रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। 5 रखो, y 5 eight 0, इतने करेंगे हम, तो 2 की power 5/2 cos 5 pi by 4, 2 की पावर 5/2, 5 पाई बाई 4 कितना होता है, 5 इंटू 45 कितना होता है, 5 इंटू 45, 55 25 आता है 2 5 2, 222 आएगा ना। तो कॉस 222 को लिख सकते हैं 225, सॉरी 180 प्लस 45 लिख सकते हैं ना, तो ये भी माइनस का कॉस 45 आएगा, तो यानी क्या आएगा 2 की पावर 5/2 इंटू माइनस 1 अपान 2 की पावर 1/2। 5/2 में 1/2 करो कितना आएगा, 4/2। 5/2 में ये माइनस इधर लगा दो, बाहर लगा दो भाई। 5/2 में 1/2 करो तो 5/2 में 1/2 करोगे तो 4/2 आएगा ना, यानी 2 आएगा ना, तो माइनस का 2 पावर 2 आ गया, वैल्यू निकल आई, पर्याप्त है ना। और n पे आपको वैल्यू मालूम ही है, ये होता है y N eight 0, ठीक है, लिख दें डायरेक्ट उठा करके बाई मैक्लॉरिन थ्योरम, नोट करिए यहाँ पर मैक्लॉरिन्स थ्योरम क्या होगा, क्या हमने बताया फॉर्मूला, एफ एक्स बराबर या y बराबर जो भी आप कहें, तो y at 0 plus x upon factorial 1 y1 at 0 plus x square upon factorial 2 y2 at 0 plus x cube upon factorial 3 y3 at 0 plus x power 4 upon factorial 4 y4 at 0 plus so on x power n upon factorial n yn at 0 plus so on। अब देखिए रखिए वैल्यू उठा करके, बस आंसर आ गया। y0 क्या आएगा, y answer question क्या था आपका, e to power x cos x, तो 1 आएगी ना value, e to power x cos x था ना क्वेश्चन, तो e to power x cos x में जब x को रखेंगे 0 तो e to power 0 cos 0 1 होता है, तो पहला स्टेप 1 आ गया, plus x upon factorial 1, y1 at 0 क्या आया है 1, 1 आ गया value, plus x square upon factorial 2 y2 at 0 क्या आया है 0, अच्छा इसीलिए एक्स स्क्वायर टर्म उसमें नहीं आ रहा था, plus x cube upon factorial 3 y2 at 0 क्या आ रहा है, y3 at 0 minus का 2 माइनस का 2 plus x power 4 upon factorial 4, y 4 at 0 क्या आ रहा है, माइनस का 2 स्क्वायर, माइनस का 2 square plus x power 5 upon factorial 5, y 5 क्या आ रहा है, माइनस का 2 स्क्वायर और प्लस 1 और प्लस लास्ट में x power n upon factorial n, और वाई एन एट 0 क्या आ रहा है, 2 की power n by 2 cos n pi by 4। समझ में आई बात नहीं है, प्लस 1। अब इसको चाहो तो कैलकुलेट कर लो थोड़ा सा अपान फैक्टोरियल खोल खाल करके, तो ये आपका आंसर आ गया। समझ में आई बात नहीं आई, फैक्टोरियल फॉर्म में ही आ रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। थोड़ा सा इसको चेंज करके लिख दो, ज़्यादा ठीक रहेगा। कैसे लिखेंगे आप, तो राइटिंग गंदी समझ में आ रही है, आ ही रही होगी। क्या आएगा, एफ एक्स बराबर पहला 1 आएगा plus 1 into x upon factorial 1 आएगा, minus 2 upon factorial 3 x cube आएगा, minus 2 square upon factorial 4 x power 4 आएगा, minus 2 square upon factorial 5 x power 5 आएगा, plus 1 plus x to power n upon factorial n 2 की power n by 2 cos n pi by 4 आएगा, प्लस 1 कर देंगे, यही आ रहा है ना answer. 1 plus x minus 2 upon factorial 3 x power cube plus minus 2 square upon factorial 4 x power 4। हाँ ठीक है, ठीक, समझ में आई बात नहीं आई। तो इस प्रकार से ये मैक्लॉरिन थ्योरम की स्वाहा, समझ आ गया।